हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से इस इंफॉर्मेशनल प्लेटफॉर्म पर, जहां पर हम रोज़ाना तकरीबन चार से पाँच सेंट्रल स्टेट या फिर नेशनल इंस्टीट्यूट की तरफ से अगर किसी भी तरीके का आ, कोई recruitment assistant professor, associate professor या PROFESSOR से रिलेटेड निकल कर आता है तो उसका इन्फॉर्मेशन हम अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से आप लोगों तक पहुंचाने का प्रयास करते रहते हैं। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं मालवीय राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान, जो कि जयपुर में इस्टेब्लिश्ड है। ये एक ये इंस्टीट्यूट नेशनल इम्पोर्टेंस का इंस्टीट्यूट है जो कि ministry of education government of India के अंतर्गत आता है। भारत सरकार की एक स्वायत्त संस्थान है, राजस्थान में इस्टेब्लिश्ड है। यहाँ पर 10 अगस्त 2024 को एक नोटिफिकेशन रिलीज़ किया गया था इनके ऑफिशियल वेबसाइट पर, जिसमें इन्होंने PROFESSOR के पोस्ट पर, ASSOCIATE PROFESSOR के पोस्ट पर और Assistant Professor के पोस्ट पर यहाँ परमानेंट सीट के लिए रिक्रूटमेंट रिलीज़ किया हुआ है। जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट हैं वो यहाँ पर फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। हम आज इसी टॉपिक के ऊपर इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। हम वीडियो के माध्यम से समझने का प्रयास करेंगे यहाँ पर कौन-कौन से डिपार्टमेंट से कितनी सीटें हैं, एप्लीकेशन फ़ीस क्या है, फॉर्म को अप्लाई करने के लिए क्या क्वालिफिकेशन मांगे गए हैं और साथ ही साथ इसका जो लास्ट डेट है, इन सभी चीज़ों को वीडियो में स्टेप बाय स्टेप समझने का प्रयास करेंगे। तो जो लोग चैनल पर नए हैं या जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरीके का सभी अपडेट आप लोगों को समय पर मिलता रहे। यहाँ पर इंस्टीट्यूट के द्वारा आप सभी को इनवाइट किया गया है फॉर्म फिलअप करने के लिए PROFESSOR, ASSOCIATE PROFESSOR और Assistant Professor के पोस्ट पर। आप इनके इस ऑफिशियल वेबसाइट W W W dot M N I T dot A C dot in पर visit करके इसके फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं और साथ ही साथ आप लोगों को इसी वेबसाइट पर इसका नोटिफिकेशन डाउनलोड करने को मिल जाएगा 10 अगस्त के डेट में। जिन लोगों को इनका नोटिफिकेशन इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर नहीं मिल रहा है वो हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप सभी को मिल जाएगा। यहाँ पर आप लोगों को एप्लीकेशन प्रोसेस जो है वो 10 अगस्त से स्टार्ट कर दिया गया है। ऑनलाइन सबमिशन आप लोगों को करना है, लिंक पर जाकर फॉर्म अप्लाई कर लें। वहीं लास्ट डेट की अगर हम बात करें तो 13 सितंबर 2024 तक फॉर्म को आप लोगों को फिलअप करना है और जो रिसीविंग जो हार्ड कॉपी रहेगी इस, इस एप्लीकेशन का, उसे आप लोगों को डाउनलोड करके सेल्फ अटेस्टेड कर लें। इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स यानी कि जो भी क्वालिफिकेशन आप लोगों के पास है उन सभी को अटैच करके 29 सितंबर 2024 तक आप लोगों को इसे सबमिट कर देना है। वहीं हम बात कर लेते हैं यहाँ पर जो पोस्ट मांगे जा रहे हैं PROFESSOR, ASSOCIATE PROFESSOR और Assistant Professor के लिए वो कितनी है। तो यहाँ पर PROFESSOR के लिए जो सीटें निकल कर आई हुई है वो, वो 24 सीटों पर यहाँ रिक्रूटमेंट मांगे जा रहे हैं। टोटल यहाँ पर जो सीट है जनरल के लिए वो 10 है, वहीं ओबीसी एन सी एल यानी कि नॉन क्रीमी लेयर के लिए यहाँ पर छः सीटें हैं। यहाँ पर इंक्लूड है सिक्स सीटें बैकलॉग की और चार सीटें यहाँ पर एससी कैटेगरीज में है, दो सीटें एसटी कैटेगरीज में है। कुछ सीटें यहाँ पर बैकलॉग के लिए भी आरक्षित की गई है। वहीं ईडब्ल्यूएस के लिए एक सीट है और जो लोग पीडब्ल्यूडी के हैं उनको यहाँ पर एक पोस्ट पर रिजर्वेशन प्राप्त रिजर्वेशन दिया गया है। 24 सीटों पर आप अप्लाई कर सकते हैं PROFESSOR के लिए। सैलरी यहाँ पर एकेडमिक पे लेवल 14 ए की है, यानी कि एक लाख उनसठ हज़ार रुपये के करीब में यहाँ पर आपको PROFESSOR के पोस्ट पर सैलरी प्रोवाइड कराई जाएगी। वहीं ASSOCIATE PROFESSOR के लिए अगर आप फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पर 36 सीटों पर रिक्रूटमेंट निकल कर आया हुआ है। 22 सीटें यहाँ पर जनरल कैटेगरीज में हैं, 7 सीटें यहाँ पर ओबीसी के लिए है, एससी के लिए 3 है, एसटी के लिए 3 है और ईडब्ल्यूएस के लिए एक है। वहीं पीडब्ल्यूबीडी के लिए भी यहाँ पर दो सीटों पर रिक्रूटमेंट मांगा गया है। ASSOCIATE PROFESSOR की जो सैलरी यहाँ पर आप लोगों को प्रोवाइड कराई जाएगी एकेडमिक पे लेवल 13 ए टू की सैलरी है, यानी कि यहाँ पर आप लोगों का एक लाख उनतालीस हज़ार के करीब में एंट्री सैलरी स्टार्ट की जाएगी। वहीं ASSISTANT PROFESSOR ग्रेड वन के लिए भी रिक्रूटमेंट निकल कर आया हुआ है। टोटल यहाँ पर 25 सीटें रखी गई हैं, 5 सीटें जनरल कैटेगरीज में, 8 सीटें यहाँ पर ओबीसी के लिए, 3 सीटें जो हैं वो एससी कैटेगरीज में हैं, 3 सीटें यहाँ पर एसटी कैटेगरीज में हैं, छः पोस्ट यहाँ पर ईडब्ल्यूएस के लिए है, पीडब्ल्यूबीडी के लिए भी 5 पोस्ट पर रिक्रूटमेंट मांगा गया है। टोटल 25 सीटों पर आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। वहीं ASSISTANT PROFESSOR ग्रेड वन की जो सैलरी है वो एकेडमिक पे लेवल 12 की रखी गई है। आप लोगों को एक लाख दस हज़ार के करीब में यहाँ पर सैलरी प्रोवाइड कराई जाएगी। वहीं अगर आप ASSISTANT PROFESSOR ग्रेड टू के लिए फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ पर टोटल छियासी सीटें रखी गई हैं, जिसके लिए आप सभी को इनविटेशन दिया गया है फॉर्म अप्लाई करने के लिए। जनरल में 20 सीटें हैं, ओबीसी में यहाँ पर 32 सीटों पर रिक्रूटमेंट मांगा गया है, एससी में 16 सीटें हैं, एसटी के लिए 12 सीटें हैं, 6 सीटें यहाँ पर ईडब्ल्यूएस के लिए रखा गया है और 9 सीटें पीडब्ल्यूबीडी के लिए रखा गया है। वहीं टोटल आप सीट की अगर हम बात करें तो एक सौ इकहत्तर सीटों पर रिक्रूटमेंट मांगे गए हैं, जिसमें से सत्तावन सीटें जनरल के लिए आरक्षित है, चौवन सीटें यहाँ पर ओबीसी के लिए है, 26 सीटें एससी कैटेगरीज में, 20 सीटें एसटी कैटेगरीज में और 14 सीटें ईडब्ल्यूएस के लिए, 17 सीटें यहाँ पर पीडब्ल्यूबीडी के लिए रखे गए हैं। तो जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट हैं वो इनके ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर इस पोस्ट के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। क्वालिफिकेशन की अगर बात करें तो यहाँ पर ASSISTANT PROFESSOR ग्रेड टू के लिए जो पोस्ट मांगा जा रहा है ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पोस्ट है, जिसके लिए आपसे रिक्रूटमेंट मांगे गए हैं। और यहाँ पर जो आप लोगों का क्वालिफिकेशन है, PhD आप लोगों के पास ज़रूरी है। वहीं Assistant Professor ग्रेड 2 के लिए ऑन कॉन्ट्रेक्चुअल ही यहाँ पर Post निकल कर आया हुआ है आर्किटेक्चर और प्लानिंग में, जिसमें आप लोगों के पास PhD नहीं है, सिर्फ और सिर्फ मास्टर्स है, रिलेटेड सब्जेक्ट में आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। 1 इयर्स का प्रोफेशनल एक्सपीरियंस भी आपको इस Post के लिए मांगा गया है। Assistant Professor ग्रेड 1 का जो Post है वो परमानेंट सीट है, जिसमें आपको फॉर्म अप्लाई करने के लिए PhD आप लोगों के पास होना ज़रूरी है। साथ ही साथ 3 इयर्स आप लोगों के पास आफ्टर PhD और 6 इयर्स यहाँ पर टोटल टीचिंग रिसर्च एक्सपीरियंस मांगे गए हैं यहाँ पर फॉर्म अप्लाई करने के लिए। वहीं ASSOCIATE PROFESSOR के लिए जो क्वालिफिकेशन यहाँ पर रखे गए हैं वो भी PhD के लिए मांगा गया है, परमानेंट Post ये भी है। 6 इयर्स आपके पास आफ्टर PhD experience मांगे गए हैं, 3 इयर्स यहाँ पर एक्सपीरियंस रखा गया है Assistant Professor ग्रेड 1 के लेवल पर। तो आप इसके जो क्वालिफिकेशन का सेक्शन है उसे अच्छे से रीड कर लें फॉर्म अप्लाई करने से पहले। PROFESSOR के लिए यहाँ पर जो Post है वो भी परमानेंट है और PhD यहाँ पर कंपलसरी है, आप लोगों के पास होना है, होना ज़रूरी है सभी Post पर। वहीं 10 इयर्स का यहाँ पर आफ्टर PhD experience और 13 इयर्स का टोटल वर्क एक्सपीरियंस आप लोगों के पास है तो आप इस Post पर फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं।
वहीं बात कर लें कि किस डिपार्टमेंट से रिक्रूटमेंट निकल कर आया हुआ है, तो यहाँ आप देख सकते हैं कि डिपार्टमेंट का भी नाम मेंशन है, साथ ही साथ आप लोगों के पास जो स्पेशलाइजेशन है वो भी यहाँ पर मेंशन है। तो आर्किटेक्चर एंड प्लानिंग के लिए फॉर्म निकल कर आया हुआ है और इसके आगे यहाँ पर आप अपना स्पेशलाइजेशन चेक कर सकते हैं। Artificial intelligence and data engineering में रिक्रूटमेंट मांगे गए हैं। Centre of energy and environment से रिक्रूटमेंट मांगे गए हैं। सिविल इंजीनियरिंग में रिक्रूटमेंट निकल कर आया हुआ है। वहीं केमिकल इंजीनियरिंग से रिक्रूटमेंट मांगे जा रहे हैं और साथ ही साथ केमिस्ट्री से भी यहाँ पर रिक्रूटमेंट निकल कर आया हुआ है। उसके बाद यहाँ पर कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग से रिक्रूटमेंट मांगा गया है, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग से रिक्रूटमेंट मांगा गया है, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग से रिक्रूटमेंट निकल कर आया हुआ है। ह्यूमैनिटीज़ एंड सोशल साइंस से यहाँ पर रिक्रूटमेंट मांगा जा रहा है, मैनेजमेंट साइंस से रिक्रूटमेंट मांगा जा रहा है, मैथमेटिक्स में रिक्रूटमेंट निकल कर आया हुआ है, मैकेनिकल इंजीनियरिंग में रिक्रूटमेंट मांगा जा रहा है, मेटालॉजिकल एंड मटेरियल इंजीनियरिंग से Post मांगे गए हैं, मटेरियल एंड रिसर्च सेंटर से Post मांगे गए हैं और फिजिक्स में यहाँ पर Post मांगे गए हैं। तो यहाँ पर काफ़ी बड़ी मात्रा में सीटें निकल कर आई हुई है PROFESSOR, ASSOCIATE PROFESSOR और Assistant Professor के लिए। तो जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट हैं वो इसके फॉर्म को इसके लास्ट डेट से पहले फॉर्म अप्लाई कर लें। किसी भी तरीके का अगर आप लोगों को कोई प्रॉब्लम हो फॉर्म अप्लाई करने के लिए तो आप इनके हेल्पलाइन नंबर पर visit कर सकते हैं या फिर हमें कमेंट बॉक्स में भी आप कर सकते हैं। तो इस VIDEO में इतना ही, मिलते हैं एक नए VIDEO में नए इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए थैंक यू सो मच।